हेलो दोस्तों तो आज हम लोग बात करेंगे आज के इंट्रेस्टिंग मार्केट डेवलोप्मेंट्स के बारे में मार्केट तीन दिनों से बन था और फिर आज खुलने के बाद बहुती तेजी से बढ़ा और आज सेंसेक्स 1130 पॉइंट बढ़कर 50,000 के उपर क्लोज हुआ और निफ्टी भी 337 पॉइंट बढ़कर 14,850 के पास क्लोज हुआ और अभी हम लोग इस कंपनी के बारे में बात करते हैं जिसकी लिस्टिंग हुई आज और वो है नजारा टेक्नलोजी जिसमें राकेश जुन जुन वाना का भी काफी स्टेक है तो ये कंपनी लिस्ट हुई थी 81% के प्रिमियम पे 1971 रूपीज पे और ये 2024 का हाय बनाया था इसने डे का और उसके बाद ये बहुत तेजी से गिरा जिसे आप देख सकते हैं चार्ट में और ये जाके क्लोजबा 1592 रूपीज जो 44 पॉसेंट प्रिमियम पे था इसके इशू प्राइस से 1100 के तो अभी ये लोवर सर्किट पे लॉगड है तो ये आज इसकी लिस्टिंग हुई और आज निफ्टी आईटी का दिन था जैसे आप देख सकते हैं कि निफ्टी 24 जो कि नौकरी है वह पांच पॉसेंट डाउन था वह पीछ में 9 पॉसेंट भी डाउन वा था बट लास्ट में उसने रिकवरी कर ली इसके अलावा बैंक्स का भी आज ठीक ठाक दिन था येस बैंक ने सरकिट लगबग टेच किया था और वह 17 पॉपर क्लोज हुआ है जो उस पर भी आप नजर रख सकते हैं और ये निफ्टी आईटी का बूम मेरे साब से एक्सेंचर के रिजर्ट के एक्सपेक्टेशन पर आया है जो कि इतना पॉजिटिव है तो हो सकते निफ्टी आगे भी बूम करें बट वह ओवर और मार्केट सेंटीपेंट करेगा तो च शॉर्ट टर्म बुरिश है तो इसका अगला रिजिस्टेंस हो सकते है 14,900 उसके बाद आप 15,000 लेविल्स पे रिजिस्टेंस देख सकते हैं और अगर वो क्रॉस हो गया तो देर इस पॉसिबिलिटी आफ ब्रेक आउट तो ऐसा हो सकते है कि 15,000 के बहुत उपर भी जाए मा आपको नीचे लेविल्स पर भी ध्यान रखना है अगर मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया 14,750 के उपर तो अपना इमेडियेट रिजिस्टेंस आएगा 14,600 उसके बाद उसके नीचे आपका इमेडियेट रिजिस्टेंस आगा 14,500 तो आपको कॉशियस रहना है और आप जब अब भी मार्केट थोड़ा बढ़ते जाए तो आप पार्शल प्रॉफिट बुकिंग करते जाए क्योंकि अभी यूएस में भी जो बॉन्ड इल्ड्स है वो बढ़ते जा रहे हैं और इंडिया में भी कोविट केसिस बहुत जादा तेजी से बढ़ रहे हैं तो यह एक कॉ कि अेवाल एक कि अभी में भी मार्ब रहे घाए कोविट जाए उत्स बादी का उतादा द्वार इल्ड़ा रहे हैं भी में हुआ आए तो चेंग